तो पूरे के पूरे business की सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके ऊपर है, ताकि आप business को एक बड़े लेवल तक ले जा सकें। कोई भी हानि होती है, कोई भी नुकसान होता है तो आपकी पर्सनल संपत्ति भी इसमें शामिल होती है। मेरी एक बात को ध्यान रखिएगा, अगर आप पार्टनरशिप business कर रहे हैं तो हाय फ्रेंड्स, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO Metas Overseas Limited. आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इंफॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं how to set up a business. एक business का सेटअप कैसे तैयार किया जाए, ये बहुत बड़ा प्रश्न है उन लोगों के सामने जो अपनी लाइफ में पहली बार एक business का सेटअप करना चाहते हैं। तो business का सेटअप करने के क्या नियम है, इस बात को हम अच्छे से समझ लेते हैं। अगर आप एक business का सेटअप करना चाहते हैं तो सबसे पहले क्या करना है, आपको business की आइडेंटिटी क्रिएट करनी है। ध्यान रखिएगा, बहुत सारे लोग business को शुरू कर देते हैं और बाद में पता लगता है कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स करने हैं, कौन-कौन सा रजिस्ट्रेशन करना है, कौन-कौन सी लाइसेंसिंग चाहिए। इससे पहले ज़रूरत है आप इस बात को ठीक से समझ लें कि बेसिकली business की आइडेंटिटी कैसे क्रिएट की जाती है। तो business की आइडेंटिटी क्रिएट करने का सबसे पहला जो मेथड है और ट्रेडिशनल मेथड भी है, वो है सोल प्रोप्राइटरशिप फर्म, एकल स्वामित्व व्यापार। आप business चलाना चाहते हैं तो आपने कोई भी अपनी फर्म का नाम रखा, आप ही का पैन कार्ड उसमें लग गया और आपने business का शुभारंभ कर दिया। तो सोल प्रोप्राइटरशिप कोई भी व्यक्ति कर सकता है, अकेला से, आ, एक व्यक्ति एक business को आसानी से शुरू कर सकता है बिना किसी एक्स्ट्रा रजिस्ट्रेशन के। उसके बाद हो जाता है ओपीसी, वन पर्सन कंपनी। अब ज़रूरी नहीं कि आप सोल प्रोप्राइटरशिप के रूप में business को शुरू करें, आप चाहते हैं कि आपके business की आइडेंटिटी कंपनी के रूप में हो, पर अपनी कंपनी में किसी और को लेना नहीं चाहते, तो आप क्या कर सकते हैं, वन पर्सन कंपनी। अब फर्म और कंपनी में क्या डिफरेंस है? अगर आप सोल प्रोप्राइटरशिप हैं तो पूरे के पूरे business की सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके ऊपर है। अगर business में लॉस जाता है तो आपकी प्राइवेट, आपकी पर्सनल संपत्ति को भी उसमें शामिल किया जा सकता है उसकी भरपाई करने के लिए। लेकिन अगर आप वन पर्सन कंपनी चला रहे हैं तो कंपनी की जितनी वैल्यूएशन है केवल उतनी ही लाइबिलिटी देने के लिए आप जिम्मेदार होंगे। नेक्स्ट जो फॉर्मेट है वो है पार्टनरशिप। अब पार्टनरशिप क्या है? आपके पास पूंजी है या आपको लगता है मेरे पास लिमिटेड पूंजी है, कुछ और लोग मेरे साथ आए जो मेरे बराबर पैसा लगाएं, तो आप दो या दो से अधिक लोग मिलकर भी पार्टनरशिप कर सकते हैं। फाइन। तो partnership is the relation between two or more than two person who are agree to share their profit or loss in the same proportion as they have invested or mutually decided. आप दोनों ने मिलकर जैसा भी डिसाइड किया है उसके आधार पर आप अपनी पार्टनरशिप फर्म बना सकते हैं। और पार्टनरशिप फर्म भी दो तरह की होती है, रजिस्टर्ड और अनरजिस्टर्ड। आपने फर्म बनाई, एक बैंक अकाउंट खोला, नॉर्मल डॉक्यूमेंट तैयार किए और काम करना शुरू कर दिया। या भारतीय पार्टनरशिप एक्ट 1932 1932 के अंतर्गत आप अपनी पार्टनरशिप फर्म को रजिस्टर भी कर सकते हैं। मेरी एक बात को ध्यान रखिएगा, अगर आप पार्टनरशिप business कर रहे हैं तो उस फर्म को रजिस्टर ज़रूर कराएं। उसका लाभ क्या होगा कि अगर किसी तरह का डिस्प्यूट होता है तो जो पार्टनरशिप एक्ट के नियम लागू होते हैं वही नियम आपके ऊपर एप्लीकेबल होंगे। वरना म्यूचुअली आप कुछ भी डिसाइड कर लो, मान लीजिए आपका 70% शेयर था और किसी और का 30 था और आपकी फर्म रजिस्टर्ड नहीं है तो आपको 50% लॉस ही बियर करना पड़ जाएगा अगर डिस्प्यूट होता है तो। और अगर सब कुछ बढ़िया चल रहा है तो म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग है। उसके बाद क्या हो गया, एलएलपी, लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप। ठीक उस तरह से जैसे सोल प्रोप्राइटरशिप में यदि कोई भी हानि होती है, कोई भी नुकसान होता है तो आपकी पर्सनल संपत्ति भी इसमें शामिल होती है। ठीक ऐसे ही अगर आप पार्टनरशिप कर रहे हैं और किसी तरह से दोनों पार्टनर मिलके या किसी एक की वजह से कोई लॉस होता है तो आपकी सारी की सारी पर्सनल संपत्ति भी इसमें शामिल होती है। पर अगर आप एक लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप फर्म बनाते हैं तो वहाँ पर आपकी लायबिलिटी लिमिटेड हो जाती है, मतलब आपकी देनदारी लिमिटेड हो जाती है। कितनी? जितनी कंपनी में आपकी वैल्यूएशन है। उसके बाद क्या हो गया, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी। ये भी पार्टनरशिप का एक फॉर्मेट है, पर एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के हिसाब से एक प्रॉपर कॉर्पोरेट कंपनी के रूप में इसका निर्धारण होता है। मतलब भारतीय कंपनी अधिनियम 1956 के अंतर्गत जब आप एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी बनाते हैं तो डायरेक्टर्स का शेयर होता है उसमें 50% शेयर, 30% शेयर, 20% शेयर, जितना भी आपने म्यूचुअली डिसाइड किया है। और इनकेस अगर कंपनी को कोई लॉस होता है तो वो कंपनी की आइडेंटिटी आपकी पर्सनल आइडेंटिटी से बिल्कुल डिफरेंट होती है। इसीलिए अगर आप पार्टनरशिप कर रहे हैं तो या तो पार्टनरशिप को लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप बनाएं या प्राइवेट लिमिटेड कंपनी बनाएं, ताकि आपकी लायबिलिटी लिमिटेड हो। उसी के आधार पर आप किसी भी लॉस को भरने के लिए केवल उतने ही जिम्मेदार हो जितना आपकी कंपनी में कैपिटल लगी हुई है। नेक्स्ट होता है public limited company. Public limited company एक ऐसी कंपनी होती है जिसमें आप ओपन पब्लिक से भी बहुत अधिक इक्विटी इकट्ठा कर सकते हैं। ज़्यादातर बड़ी कंपनी जो आईपीओ में लिस्टेड होती हैं वो सभी कंपनी पब्लिक लिमिटेड कंपनी होती है। मेरी कंपनी भी मेटास ओवरसीज़ लिमिटेड एक पब्लिक लिमिटेड कंपनी है और हम तेज़ी से इस कंपनी को बढ़ाते जा रहे हैं, जिसमें number of franchisee, number of dealer, number of distributor तेज़ी से बढ़ रहे हैं और इन्वेस्टर्स के साथ मिलकर हम आने वाले समय में अपनी कंपनी को आईपीओ में भी लिस्ट करेंगे। ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि business की आइडेंटिटी आप कैसे तैयार कर रहे हैं ताकि आप business को एक बड़े लेवल तक ले जा सकें। ध्यान रखिए, सोल प्रोप्राइटरशिप की कुछ सीमाएं हैं जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा आगे नहीं बढ़ पाते। एक समय पर आने के बाद आपको कंपनी का फॉर्मेशन करना ही पड़ता है। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात है वो है सर्टिफिकेशन, रजिस्ट्रेशन एंड लाइसेंसिंग। बहुत सारे बिजनेसेस में अलग-अलग तरह के सर्टिफिकेट्स लगते हैं। अगर आप एक सोल प्रोप्राइटरशिप हैं, फर्म है, तो आपको शॉप एस्टेब्लिशमेंट सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। मतलब आपकी फर्म रजिस्टर्ड तो है, ये तो एक कम से कम प्रूफ आपके पास होना चाहिए। आप मैन्युफैक्चरिंग यूनिट चला रहे हैं तो मैन्युफैक्चरिंग का लाइसेंस आपके पास होना चाहिए, या एमएसएमई रजिस्ट्रेशन आपके पास होना चाहिए। आपकी कंपनी अगर प्राइवेट लिमिटेड, एलएलपी या ओपीसी या पब्लिक लिमिटेड है तो आपके पास एक सेपरेट पैन कार्ड भी होगा कंपनी का। क्यों? क्योंकि आपकी आइडेंटिटी और आपकी कंपनी की आइडेंटिटी दोनों बिल्कुल अलग-अलग होती है। उसके बाद आ गया आपका जीएसटी नंबर।
आपके पास जीएसटी नंबर होना चाहिए। अगर आप ट्रेड कर रहे हैं, business कर रहे हैं, मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं business में, तो जीएसटी नंबर आपके पास होना चाहिए। रिक्वायर्ड लाइसेंस इफ एनी, ध्यान रखिए मैंने यहाँ लिखा है इफ एनी. बहुत सारे बिजनेसेस के लिए स्पेसिफाइड लाइसेंस चाहिए होते हैं। जैसे आप फूड इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं तो आपको एफ एस एस आई का सर्टिफिकेट चाहिए, F S S S I सच्ची का सर्टिफिकेट आपको चाहिए। अगर आप मेडिकल इंडस्ट्री से रिलेटेड है तो आपको ड्रग्स लाइसेंस चाहिए, है ना। तो आपको ये देखना है कि आपकी इंडस्ट्री में कौन सा लाइसेंस लगता है। वो लाइसेंस आपको ऐसा प्रोडक्ट बनाते हैं जो आ, जिसमें आग लगने की संभावनाएं बहुत अधिक होती हैं, तो आपको फायर से रिलेटेड लाइसेंस चाहिए, है ना। कहीं पर आप मान लो न्यूज़पेपर एजेंसी चलाना चाह रहे हैं, इस तरह से कोई काम करना चाह रहे हैं, तो वहाँ पर आपको न्यूज़ एजेंसी का लाइसेंस चाहिए होता है। हर एक चीज़ के लिए अलग अलग लाइसेंसिंग है, ये आपको देखना आपकी इंडस्ट्री में कौन सा लाइसेंस, सर्टिफिकेट या रजिस्ट्रेशन लगता है। उसके बाद आपके पास करंट बैंक अकाउंट होना चाहिए जहां पर आप अपने business की सारी ट्रांजैक्शन करेंगे, आपकी आने वाली मनी, आपकी जाने वाली मनी, आपका मनी का इनफ्लो और मनी का आउटफ्लो। ये आपको बहुत ही अनिवार्य स्टेप है जो आपको पूरे करने हैं। <clears throat> उसके बाद ये पता होना जो बहुत ज़रूरी है कि आपका जो वर्किंग वे है वो क्या होगा, मतलब टाइप ऑफ वर्किंग क्या होगी, किस तरह का काम आप करेंगे। आप रिटेल करेंगे, आप होलसेल करेंगे, आप डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे, या ट्रेडिंग करेंगे, या मैन्युफैक्चरिंग करेंगे, इंपोर्ट करेंगे, एक्सपोर्ट करेंगे, या इंपोर्ट एक्सपोर्ट दोनों करेंगे, फाइन, या आप कमीशन बेसिस पर काम करेंगे। आपको ये पता होना चाहिए कि आप जिस इंडस्ट्री में जो business करने जा रहे हैं, आपने फर्म बना के तैयार कर ली, कंपनी का रजिस्ट्रेशन कर लिया, सारे डॉक्यूमेंटेशन कर लिए, तो आपको ये भी तो डिसाइड करना है कि business को किस फॉर्मेट में करना है। ज़रूरी नहीं कि आप किसी एक फॉर्मेट में करें, एक कंपनी बहुत सारे फॉर्मेट में भी काम करती है। जैसे आप होलसेल भी करते हैं प्लस आप रिटेल भी करते हैं, आप होलसेल भी करते हैं, रिटेल भी करते हैं, आप एक्सपोर्ट भी करते हैं, आप इंपोर्ट भी करते हैं और आप डिस्ट्रीब्यूशन भी करते हैं, आप ट्रेडिंग भी करते हैं बहुत सारे मटेरियल की और कुछ सामान खुद भी बनाते हैं। आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप कितनी चीज़ों को एक साथ क्लब करके भी कर सकते हैं या इंडिविजुअल लेवल पर भी कर सकते हैं, फाइन। उसके बाद क्या है, आपने ये भी डिसाइड कर लिया कि भाई मैं किस सेगमेंट में काम करूंगा, कैसे करूंगा। अब टाइप ऑफ इंडस्ट्री, ये सिलेक्शन करना भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको पता है आपको होलसेल करना है या रिटेल करना है या इंपोर्ट करना है या एक्सपोर्ट करना है, पर किस इंडस्ट्री में, ये डिसीजन लेना भी आप ही के ऊपर निर्भर करता है कि आप F M C G, fast movable consumer goods में डील करेंगे, टेक्सटाइल में करेंगे, प्लास्टिक में करेंगे, मेटल में करेंगे, इलेक्ट्रॉनिक्स में करेंगे, या और हज़ारों ऐसी इंडस्ट्री हैं जिसमें आप काम कर सकते हैं। तो आपको ये डिसीजन लेना है कि आपकी इंडस्ट्री का क्या टाइप होने वाला है। उसके बाद अब आपकी कंपनी बनकर तैयार है, कंपनी का फॉर्मेशन तैयार है, आपका माइंडसेट बिल्कुल रेडी है, क्या काम करना है, कैसे काम करना है, किस सेक्टर में काम करना है और किस तरीके से काम करना है। उसके बाद शुरुआत होती है सिलेक्शन ऑफ प्रोडक्ट। आप अपना प्रोडक्ट सिलेक्ट करें, टाई अप करें आपके वेंडर, सप्लायर या एजेंट से या इंपोर्टर से जिससे आप मटेरियल इंपोर्ट करना चाहते हैं। मतलब अगर आप सेल्स के business में आ रहे हैं तो आपके पास कहीं ना कहीं से मटेरियल तो आएगा, चाहे रॉ मटेरियल के फॉर्म में आए, चाहे फिनिश गुड्स के फॉर्मेट में आए, या आप ट्रेडिंग के लिए फिनिश गुड्स को लेकर आगे बेचने के लिए तैयार करें। तो आपको टाइप टाई अप करना है आपके वेंडर से, सप्लायर से, एजेंट से, जहाँ से भी आपको मटेरियल आने वाला है। आपके पास प्राइस लिस्ट होनी चाहिए, प्रोडक्ट की नॉलेज होनी चाहिए, प्रोडक्ट के सैंपल्स होने चाहिए, प्रोडक्ट किस मार्केट में बिकता है इसकी नॉलेज होनी चाहिए। जब आपको मार्केट की नॉलेज होगी तो स्टार्ट मार्केटिंग, अपने प्रोडक्ट को लेकर प्रॉपर मार्केटिंग स्ट्रेटेजी बनाएं। अब प्रश्न यहाँ ये उठता है कि मार्केटिंग स्ट्रेटेजी कैसे बनाएं। तो फ्रेंड्स, इससे रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस मैंने ऑलरेडी मेरे इस चैनल पर दिए हुए हैं, उन वीडियोस को ज़रूर देखें और कोई वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें ताकि आप एक एक करके स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ों को सीख सकें। तो स्टार्ट मार्केटिंग, और मार्केटिंग भी ऑनलाइन मार्केटिंग, ऑफलाइन मार्केटिंग, सारी इन्फॉर्मेशन। देखिए, एक वीडियो में हम कंडक्ट करेंगे ना तो एक वीडियो की जो ड्यूरेशन है वो एक घंटे से भी ज़्यादा चली जाएगी और एक बार में समझ में भी नहीं आएगा। तो स्टेप बाय स्टेप चीज़ों को समझते जाएं, इंप्लीमेंट करते जाएं, अगला वीडियो देखते जाएं और धीरे धीरे करते करते आपको पूरा business सेटअप समझ में आने वाला है। उसके बाद लीड जनरेशन करें, अपने business में बायर्स की लीड को जनरेट करें और वो अलग अलग मीडिया से हो सकती है। मैंने कहा मार्केटिंग करें, ऑफलाइन मार्केटिंग से हो सकती है, ऑनलाइन मार्केटिंग से हो सकती है, साइट विजिट से हो सकती है, रेफरेंसेस से हो सकती है, फ्रेंड्स एंड रिलेटिव से हो सकती है, वेबसाइट्स के जरिए हो सकती है, सोशल मीडिया के जरिए। मैंने पूरा एक वीडियो दिया हुआ है कि मार्केटिंग कैसे करें, उसको ज़रूर आप देखें। लीड जनरेट करने के बाद उन लीड को ठीक से फॉलो करें, अपनी सेल्स लीड को बूस्ट करें और बूस्ट करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है मार्केटिंग स्ट्रेटेजी। जब सेल्स आपकी जनरेट होगी तो फोकस करें कि हम ज़्यादा से ज़्यादा सेल कर सकें। फोकस ऑन ग्रोथ, और किसी भी कंपनी में ग्रोथ केवल तभी संभव है जब आपका प्रोडक्ट, आपकी क्वालिटी बहुत अच्छी है, प्राइस बहुत कॉम्पिटिटिव है, मार्केट में टिकने के लिए आपके पास अच्छी वर्किंग कैपिटल है और आप सेल्स को आसानी से फोकस कर सकते हैं। तो सेल्स पर भरपूर फोकस करें, जितनी ज़्यादा सेल होगी उतना ज़्यादा टर्नओवर आप कर पाएंगे और जितना ज़्यादा टर्नओवर होगा उतना ज़्यादा मटेरियल बाय कर पाएंगे या मैन्युफैक्चर कर पाएंगे, और जितना ज़्यादा मटेरियल मैन्युफैक्चर करेंगे उतनी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन भी कम होती जाएगी और प्रॉफिट मार्जिन बढ़ता जाएगा। इसीलिए ये सारे स्टेप्स जो हमने बात की है वो है कि business का सेटअप कैसे शुरू करें, और जब आप एक बार डिसाइड कर लें कैसे सेटअप करना है तो स्टेप बाय स्टेप्स वीडियोस को देखते रहें। आपके मन में कोई भी प्रश्न हो तो तुरंत उसको कमेंट बॉक्स में लिखें, हमारी टीम आपके प्रश्न का जवाब हो सकता है आने वाली वीडियो में हम वीडियो के माध्यम से दें या आपको रिप्लाई के माध्यम से दें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।